आपके साथ बहुत ही यूनिक डेजर्ट की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो पाँच मिनट में बनता है और फ्रूट के साथ ही बना हुआ है। तो गर्मियों में ऐसा ठंडा ठंडा डेजर्ट मिल जाए और जल्दी बनने वाला डेजर्ट हो तो फिर क्या ही कहने हैं। तो देखते हैं कैसे बनता है। Hello everyone, welcome to Jasvee's kitchen. चलिए फिर शुरू कर लेते हैं। एक पैन में मैंने ऑरेंज क्रिस्टल जेली ली हुई है। इसमें मैंने 240 ml पानी डाला है पैन में और उसमें जो जेली क्रिस्टल्स आते हैं ना, वो 90 ग्राम्स का पैकेट था जिसमें मैंने आधा यूज़ कर लिया हुआ था, तो सिर्फ 45 ग्राम्स उसमें बचा था। उसमें दो चीज़ें होती हैं, दोनों को मैंने मिक्स करके पानी में ऐड कर दिया है। दो चम्मच पिसी चीनी ऐड कर दी है और फिर उसको सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। ये बहुत ही जल, जल्दी बन जाती है, दो मिनट लगते हैं इस जेली को बनाने में। गैस ऑन करके बस आप मिक्स करते जाइए और जल्दी से एक लेयर बननी शुरू हो जाती है पैन में। इसका मतलब है कि वो बन गई है। एक रेक्टेंगुलर बॉक्स लेके, कांच का बॉक्स लेके मैंने उसमें डाल दिया है। आप किसी भी मोल्ड में डाल सकते हैं जिसमें आप जमाना चाहते हैं। अब मैंने जो नारियल पानी होता है ना, उसके दो कप पानी मैंने ले लिया है तकरीबन, ये 500 ml है। तो मैंने उसमें जो क्रीम होती है ना, जो मलाई होती है, उसको भी मिक्सर ग्राइंडर जार में ग्राइंड करके वो भी डाल दिया है पैन में। दो चम्मच मैंने चीनी ऐड करी है और दो चम्मच ही मैंने कॉर्नफ्लोर ऐड किया है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके गैस ऑन कर लेते हैं। पहले मैंने गैस ऑन नहीं करा था, पहले वैसे ही सारी चीज़ें मिक्स कर ली थी। अब गैस ऑन करके सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। इसमें कॉर्नफ्लोर है तो इसको लगातार चलाते जाइएगा, ये बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाता है। थोड़ी देर पकाने के बाद ही ये गाढ़ा हो जाएगा। इसमें एक चम्मच मैंने वनीला एसेंस ऐड किया है जो बहुत ही अच्छी खुशबू देगा। तो सारी चीज़ों को लो मीडियम फ्लेम पे आप पकाते ये देखिए बहुत जल्दी गाढ़ा हो गया है और स्पैचुला के ऊपर ये कोट होने लगा है। इसका मतलब है कि पक गया है। अब हमने जिस रेक्टेंगुलर बॉक्स में जेली डाली थी, ये देखिए जितनी देर में वो पका है उतनी देर में जेली सेट हो गई है। इसके ऊपर ही हम इसको छान करके डाल लेंगे, क्योंकि जो मलाई थी ना उसके थोड़े थोड़े से वाइट पार्टिकल्स थे उसमें जब हमने उसको ऐड किया था, तो हमको स्मूथ चाहिए था, इसलिए मैंने उसको छलनी में से छान लिया है और उसी बॉक्स में जेली के ऊपर मैंने उसको डाल दिया है। ये भी बहुत जल्दी सेट हो जाएगा। इसको फ्रिज में नहीं अभी रखिएगा। इसके ऊपर ही हम एक और जेली बनाएंगे। ये मैंने क्रैनबेरी क्रैनबेरी क्रिस्टल्स लिए हैं, जो कि वेजिटेरियन जेली होती है।
इसको अब जेली का शेप दे देंगे। पानी गरम लिया है मैंने, उतना ही पानी लिया है जितना पहले लिया था मैंने। 240 फोर्टी का जो कप था मेयरिंग कप, उसके साथ ही मेयर करके पानी डाल दिया है। उसी में जो जेली का मिक्सचर है वो डाल दिया है। दो चम्मच मैंने उसी तरह चीनी डाल दी है और सारी चीज़ों को मिक्स करके बहुत जल्दी ये जेली रेडी हो गई है। आपको पता चल जाएगा क्योंकि ये जो पैन का बॉटम है ना उसको कोट करने लगती है बहुत जल्दी। तो इसको गरम गरम ही डाल देना होता है, अदरवाइज़ ये जम जाएगी बहुत जल्दी। तो क्विक काम करिएगा ये, सारी चीज़ें क्विक क्विक करते जाइए। पहले भी हमने जो जेली बनाई है पहले वाली, उसको भी जल्दी से डाल दीजिए मोल्ड में। जो हमने Coconut water से बनाया है बेस, वो भी डाल दीजिए जल्दी से। और फिर ये थर्ड वाली जो जेली हमने बनाई है उसको भी हमने उसी बॉक्स में डाल दिया। ये देखिए बहुत जल्दी ये सेट हो गई है। अब मैंने क्लिंग रैप के साथ उसको कवर कर दिया है। पहले भी मैंने कवर करके रखा था ताकि उसके ऊपर मलाई ना जमे। तो जेली डाल देने के बाद फिर से मैं उसके ऊपर क्लिंग रैप अच्छे से टाइट से लगा देती हूँ। और अब हम इसको फ्रिज में रख देंगे। फ्रिज में रखिएगा ठंडा होने के लिए। ये देखिए अब ठंडा हो गया है। आप जितना ठंडा करना चाहते हैं उतना रखिएगा। आप इसको दो तीन घंटे रख लीजिए। बहुत अच्छा, ये बहुत ही ठंडक देता है ये डेजर्ट, बहुत अच्छा बनता है, बहुत टेस्टी है। आप ट्राई ज़रूर करिएगा। ये देखिए कितना अच्छा इसका इम्प्रेशन आया है। जेली बहुत ही अच्छी लगती है। मैंने स्ट्रॉबेरीज़ के पतले स्लाइसेस कट करके उसके साथ डेकोरेट कर दिया है और पीसेस कट करके आप ठंडा ठंडा ये डेजर्ट सर्व करिए। बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है, I am sure. Please like, share and subscribe my channel for tasty, healthy, nutritious, delicious, interesting, easy, quick and exotic recipes. So घर पे खाना बनाइए, बहुत अच्छा होता है खाना बनाना घर पे, क्योंकि it is healthy, hygienic, fresh and nutritious. So I believe in home made food is always good. घर पे खाना ट्राई करिए, आप एंजॉय करिए इस रेसिपी को और मुझे अपनी फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। Thank you, thank you for watching.